ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था वहीं विश्वसर्मा ने सीधे सीधे तिर्मुल कॉंग्रेस प्रमुक को आखे दिखा दी है वहीं केंद्री मंत्री ने ग्रामंत्री अमिश्या को पत्रे लिख कर दीदी की बयान बाजी पर पत्रे लिख कर शिकायत की है दरसल कॉलकत्ता में प्रेनी डॉक्टर की रेप मडर केस में चात्रे संगठनों की प्रोटेस्ट मार्च की बाद बीजेपी ने 28 अगस्त को 12 गंटे का बंगाल बंद बुलाया था बंद के दोरान कई जीलों में पुलिस और बीजेपी समर्थकों की बीच जड़प होई थी गोलाबारी की घटनाएं भी सामने आई है इसमें कई नेताओं वर्कर्स को हिरासत में लिया गया है प्रेनी के करीब 50-60 लोगों पर हमला करने के आरूप लगाए गए है इसके बाद तिर्मुल चात्र परिशत के 27 इस्थापन दीवस के मौके पर चात्र परिशत को संबोधित करते वे सीम मम्ता बनरजी ने पियम मोदी पर बंगाल को जलाने का आरूप लगाया सीम मम्ता बनरजी ने कहा की कुछ लोगों को लगता है की यह बंगलदेश है मुझे बंगलदेश से प्यार है वे हमारी तरह बात करते हैं और हमारी संस्कृती भी एक जैसी है लेकिन याद रखिये की बंगलदेश अलग देश है और भारत अलग देश है मोदी बाबू कॉलकत्ता के रेप मडर केस में अपनी पार्टी का इस्तमाल करके बंगाल में आग लगवा रहे हैं अगर आपने बंगाल को जलाया तो असम, नौर्थ इस्ट, उत्तर प्रदेश, बिहार, जारकंड, उडिसा और दिल्ली भी जलेंगे हम आपकी कुर्सी गिरा देंगे वहीं बंगाल सीम मम्ता बनर जी के इस बयान का प्रती उत्तर देते वे असम के मुख्य मंत्री हिमन बिस्वसर्मा ने पोस्ट कर लिखा की दीदी आपकी हिम्मत कैसे हुई असम को धमकाने की हमें लाल आखे मत दिखाईए आपकी असफलता की राजनिती से भारत को जलाने की कोशिश भी मत कीजिए आपको विवाजनकारी भाषा बोलना शोबा नहीं देता वहीं असम के जल संसादन मंत्री पियुश हाजरिका ने कहा की मम्ता हमें न तो धमका सकती है न डराने की कोशिश कर सकती है वे अपने डज्जे में कानुन और व्यवस्था को नियंत्रित नहीं कर पा रही है और हमें धमकी दे रही है मैं आपको यह विश्वास दिला सकता हूँ की असम में नहीं चलेगा मंत्री मौधय ने ये भी कहा की मंता बरणजी जैसी वरिष्ट निता को पता होना चाहिए कि सर्वजनिक रूप से कैसे बोलना है पॉलिटॉक्स बीरों पंगाल ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ट और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था